तो अब हम क्या करेंगे, अब हम functional component की बात करेंगे, तो मैं सब को close कर देता हूँ, यहाँ पे भी एक मैंने बनाया, parent dot, अब मैं यहाँ पे jsx लिखूँगा, अब तो पता है न, आप चाहो तो component का जो extension है, जो js हम लिख रहते हैं, उसकी जगह आप jsx लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है भाई, तो मैंने यहाँ पे rcc, save किया, एक लिख दिया है, मैंने child dot jsx, rcc, आप मैं यहाँ पे क्या गरूँगा, एक paragraph लिया, चाहिए, jsx का फ़रा फायदा क्या है, इसमें आपको suggestion मुझाते है, फटा फटा, dot jsx में आपको दिक्कत होती है, suggestions में, tag wise, इसमें फिल जाता आपको, और मैंने या लिख दिया, child, ठीक है भाई, आप इसको यहाँ पे चलते हैं, और इसकी जगह के लिख दूँगा, slash class, npm start, sorry, मैंने या पैरेंट लिख दिया, यहाँ पे पैरेंट लिखना, और बिंडल के लिए में यहाँ पे class name लिख देता हूँ, आप टाखी मिडल में, ठीक है भाई, खेले है, तो यह आपका पैरेंट हो गया, यह आपका चाइड हो गया, परफेक्ट, ठीक है ना भाई, यहाँ पे डाउट तो नहीं किसी को, अब मुझे क्या करना है, डेटा शेयर करना है, पहला process क्या था, पैरेंट लिख दो चाइड वाला, तो अगर आपको यहाँ पे डेटा शेयर करना है, तो आप यहाँ पे वही चीज, खोई भी आपने, जस्त लिख लिख मैंने, फर्स यहाँ पे क्या था, फंक्शन में, अगर आप इसको देखोगे, यहाँ पे क्या था, इस तरीके से उसको देखो तो यहाँ पे प्रॉप्स नाम से आपको मिलेगा, यहां पर बाई डिपॉर्ल हार्ड कोड़ेड है ठीक है भाई वहां पर क्या दान वहां पर आप उस फॉंक्शन में कुछ भी नाम लिखो लेटा आपको यहां पर मिल जाएगा प्रॉप्स का अगर आप क्लास काम कर रहे हो तो आपको यहां पर एक प्रॉप्स नाम की प्रॉपर्टी है उसके अंगर उसको अप्जिक्ट को ले रहे हैं जो भी आकर डेटा होगा कि सबको सेम इशुवार है वाई कि सबको सेम इशुवार है वाई नामाज क्लियर है अगर अगर को कि अगर करो कि अपनी नेक स्पीड मुझे बेज़ों आपकी नेट स्पीड कितनी हा रहे हैं हेलो मेरा वर्किंग है भाई मुरका आपनी नेट स्पीड बेज़ो फटापट से आप सबकी नेट स्पीड कितनी हा रहे हैं मेरे नेट स्पीड भी बढ़िया है और माइक टैस्ट कर रहा हूं मेरा वह भी क्लियर है मुझे सर्व अपनी नेट स्पीड बेज़ना जा रहा है जिसको इशुआ है कर दो